हेलो व्यूअर्स, मैं हूं गोल्डी और गोल्डीज किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं।
यदि आपने अपने पुराने कपड़े कबर्ड में समेट करके रखे हैं ये सोच करके कि एक न एक दिन आप उसमें फिट हो जाएंगे, तो अब वो समय आ गया है। आप अपने पुराने कपड़ों को कबर्ड में से बाहर निकालिए, क्योंकि आज मैं आपके इस वेट लॉस जर्नी में लेकर के आई हूँ तीन अलग-अलग तरीके की fat burning drink. और फैट बर्निंग की शुरुआत हम इस सिंपल ड्रिंक के साथ करेंगे। इस fat burning drink को पीने के बाद आपका वेट डेफिनेटली कम होने वाला है और पेट की चर्बी तो छूमंतर हो जाएगी। तो आइए देख लेते हैं कि इस ड्रिंक को कैसे बनाया जाए।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं।
तो इस fatloss में सबसे पहले हम बनाने वाले हैं नींबू और अदरक का ड्रिंक। तो आइए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाया जाए। fatloss drink में सबसे पहले हम बनाएंगे नींबू और अदरक का ड्रिंक। तो उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तीन लेमन ले लिया है और ये लेमन आप देख सकते हैं हल्के से ग्रीन में है और हल्के से येलो में है। तो ये वाले जो लेमन होते हैं ना, हल्के से खट्टे भी होते हैं और काफ़ी जूसी होते हैं। इसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है। और कभी-कभी आपने देखा होगा ना कि कुछ लेमन होते हैं हल्का सा ग्रीन होता है तो वो काफ़ी ज़्यादा खट्टे होते हैं, और जो हल्का सा पके हुए यानी जो येलोइश होते हैं वो हल्के से पके हुए होते हैं, तो उसमें जूस काफ़ी होता है। तो सबसे बेस्ट ये वाला लेमन होता है जो हल्के से येलो और हल्के से ग्रीन, एकदम फ्रेश लेमन का ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ आप देख सकते हैं तीनों लेमन को हमने अच्छी तरीके से कट कर लिया है। तो अब मुझे इसका जूस अलग करना है और लेमन का जो छिलका है वो अलग करेंगे। तो इसे भी मैं आपको बताती हूँ कि कैसे करना है, क्योंकि आज मैं इस पूरे लेमन का इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो यहाँ पे ले लिया मैंने एक छोटा सा बोल और इस बोल के ऊपर डालूंगी स्टेनर और एक एक करके मैं इस पर लेमन को अच्छी तरीके से स्क्वीज़ कर लूँगी। आप चाहें तो स्क्वीज़र का यूज़ भी कर सकते हैं, बट मैं अपने हाथों से इसे अच्छी तरीके से स्क्वीज़ कर लूँगी। लेमन में विटामिन सी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए ये हमारे fatloss के साथ-साथ हमारे स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि लेमन जूस को अलग कर दिया है, सीड्स अलग हैं और लेमन का जो छिलका है वो अलग है। तो अब मैं आपको नेक्स्ट प्रोसेस बताती हूँ कि हमें करना क्या है। इन छिलकों को हमें फेंकना बिल्कुल नहीं है। तो अब इस नींबू के छिलके को हमें इस तरीके से पीसेस में कट कर लेना है। नींबू के अंदर भी ऑयल होता है। आपने देखा होगा कि जब आप फ्रेश नींबू का इस्तेमाल करते हैं, उसे स्क्वीज़ करते हैं, तो उसका ऑयल आपके हाथों में लगता है और वो ऑयल हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नींबू के ऑयल को पीने से आपके पेट की जो चर्बी है वो कम हो जाती है बहुत ही जल्दी। तो इसी तरीके से सारे नींबू के छिलके को हमें अच्छी तरीके से कट कर लेना है। नींबू के छिलके को कट करने के बाद हम इसमें एक लेमन को भी इस तरीके से कट कर लेंगे। लेमन को कट करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक। तो हमने यहाँ पे काफ़ी बड़े साइज़ का अदरक ले लिया है और इसका स्किन हमें पहले निकाल लेना है और मुझे इसे अच्छी तरीके से ग्रेट करना है, तो इसका स्किन निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अदरक के भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं हमारे weight loss के लिए। अदरक सिर्फ हमारे weight loss के लिए नहीं, औरतों के मासिक चक्र के दर्द को भी बहुत ज़्यादा कम करता है, इसलिए अदरक बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
अदरक का स्किन निकालने के बाद अब मैं इन्हें अच्छी तरीके से ग्रेट कर लूँगी। तो लीजिए, अदरक को हमने यहाँ पे अच्छी तरीके से ग्रेट कर लिया है। तो अब हम फटाफट से fat burning drink बनाते हैं। अदरक और नींबू का fat burning drink बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पतीला ले लिया है और इस पतीले में हम ऐड करेंगे एक बड़ा ग्लास पानी। पानी को हम हल्का सा गर्म होने देंगे और अब मैं इस गर्म पानी में ऐड करूँगी हमारे कटे हुए नींबू के छिलके। नींबू के छिलकों को डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी ग्रेट किया हुआ अदरक। अदरक डालने के बाद मुझे इसमें ऐड करना है दालचीनी और अब मुझे इन्हें अच्छी तरीके से उबालने तक पकने देना है। तो लगभग चार से पाँच उबाल आने तक हमें अच्छी तरीके से इसे पका लेंगे। उसके बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊँगी। तो लीजिए, हमारा fat burning drink ready हो चुका है। तो अब इस स्टेज में फ्लेम को करूँगी ऑफ और आप देख सकते हैं जो नींबू है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, अदरक और दालचीनी पक गया है। इसे एक गिलास में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अदरक और नींबू के fat burning drink को ट्रांसफ़र करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ग्लास और एक स्टेनर के सहारे मुझे इसे अच्छी तरीके से छान लेना है। नींबू और अदरक के ड्रिंक को छानने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच के करीब लेमन जूस और साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी एक बड़ा चम्मच के करीब शहद। और अब मैं इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो लीजिए, हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी नींबू और अदरक का fat burning drink ready हो चुका है। तो ये मैंने आपको पहला तरीका बताया, अब मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगी। दूसरे तरीके में हम ज़ीरा fat burning drink बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे फिर से ले लिया एक पतीला और इस पतीले में हमें ऐड करना है एक गिलास पानी। पानी डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ ज़ीरा, एक बड़ा चम्मच के करीब। ज़ीरा हमारे weight loss के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और जब भी गर्मी हो तो ज़ीरे का पानी मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक ज़रूर पीना चाहिए, इससे बहुत ही अच्छा fatloss होता है। और इसी में हम ऐड करने वाले हैं थोड़ी सी दालचीनी। दालचीनी भी बहुत अच्छा होता है हमारे fatloss के लिए। और अब मैं इसे अच्छी उबाल आने तक पकने दूंगी, उसके बाद आपको चेक करके दिखाऊंगी। आप चाहें तो ज़ीरे को रात भर भिगोने के बाद मॉर्निंग में उसे हल्का सा गर्म करके भी पी सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जीरा और दालचीनी अच्छी तरीके से उबल गए हैं लगभग दो से तीन मिनट के लिए। तो अब मैं फ्लेम को करूँगी ऑफ और इसे जल्दी से एक ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो अब हम इस ड्रिंक को एक स्टेनर के सहारे अच्छी तरीके से छान लेंगे। जीरे और दालचीनी का पानी छानने के बाद अब इस ग्लास में हमें ऐड करना है नींबू का रस एक बड़ा चम्मच के करीब। नींबू का रस डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे शहद एक बड़ा चम्मच के करीब और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से करेंगे मिक्स। तो लीजिए, हमारा ज़ीरा fat burning drink भी रेडी हो चुका है। मॉर्निंग में हमें इसे एम्प्टी स्टमक लेना होता है, हल्का गुनगुना करके। तो यहाँ पर मैंने आपको दूसरा fat burning drink भी बता दिया है। अब मैं आपको तीसरा और बहुत ही सिंपल सा fat burning drink बताने वाली हूँ। तो उसके लिए हमने ले लिया है यहाँ पर एक बोल और इस बोल में हमें ऐड करना है चिया सीड्स। आप यहाँ पे सब्ज़ा सीड्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो लगभग एक बड़ा चम्मच के करीब हमने यहाँ पे चिया सीड्स लिया है और इसे हम इस बोल में डालेंगे और साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे आधा गिलास के करीब पानी। पानी डाल करके मैं इसे दस मिनट के लिए साइड में रख दूंगी ताकि अच्छी तरीके से चिया सीड्स हमारे फूल जाएं। उसके बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊंगी।
तो अब हम यहाँ पे बनाएंगे chia seeds lemon fat burning drink. तो उसके लिए हमने यहाँ पे लिया है एक ग्लास और इस ग्लास में लगभग तीन से चार चम्मच के करीब चिया सीड्स ऐड करेंगे। चिया सीड्स हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। ये गर्मियों में हमारे बॉडी को ठंडा रखता है, fatloss करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और अगर आप इसे मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक लेते हैं तो आपका पेट पूरी तरीके से भरा रहता है। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है गाइस। तो ये ड्रिंक सबसे बेस्ट है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे हल्का गुनगुना पानी एक गिलास के करीब। पानी डालने के बाद हमें इसमें ऐड करना है एक बड़ा चम्मच के करीब नींबू का रस और साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे शहद एक बड़ा चम्मच के करीब। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो लीजिए, हमने यहाँ पे chia lemon fat burning drink भी तैयार कर लिया है। तो आपने देखा, मैंने आपको एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन fat burning drink बताया है। और आप इसे मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक हल्का गुनगुना करके भी ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है हमारे fatloss के लिए, weight loss के लिए। तो एक शुरुआत इस ड्रिंक से आप ज़रूर करिए, आपका फैट डेफिनेटली आपका फैट डेफिनेटली कम होगा। सो गाइस, और भी वीडियोस देखने के लिए आप गोल्डीज़ किचन को आज ही सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you guys, keep watching Goldie's Kitchen. Bye bye friends, मैं जल्दी मिलूंगी आपके लिए और भी नई नई इंटरेस्टिंग सी recipe लेकर के। तब तक के लिए मैं इसे इंजॉय करती हूँ और आप देखते रहिए गोल्डीज़ किचन। Bye bye.